अगर मैं आपसे ये कहूँ कि अगर आपके पास Credit Card या Debit Card है तो कोई भी बिना ओटीपी बिना ATM pin के भी आपका पूरा बैंक अकाउंट खाली कर सकता है। तो क्या आप विश्वास करोगे? नहीं, राइट? तो जरा इसे देखिए। एक बहुत ही बड़े एक्टर शांतनु, जो काफी सारे बड़े-बड़े मूवी में काम कर चुके हैं, उनका कहना है कि किसी ने बिना ओटीपी, बिना ATM pin और तो और बिना कोई अकाउंट डिटेल्स के उनके बैंक अकाउंट से 5 लाख का फ्रॉड कर लिया। लेकिन क्या ये पॉसिबल है? क्या कोई किसी के साथ बिना ओटीपी, बिना ATM pin के इतना बड़ा फ्रॉड कर सकता है? एक्चुअली इसका आंसर है यस, क्योंकि शांतनु का भी कहना है कि उन्होंने किसी के साथ भी अपना बैंकिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर नहीं किया था। फिर भी जब वो एक रेस्टोरेंट पर लंच करके अपना Credit Card से पेमेंट कर रहे थे तो बार-बार डिक्लाइन आने की वजह से जब उन्होंने अपना Credit Card का बैलेंस चेक किया तब पता चला कि किसी ने उनके बैंक अकाउंट से 5 लाख का फ्रॉड कर लिया। बट बात सिर्फ 5 लाख का नहीं है, क्योंकि उनका कार्ड का लिमिट सिर्फ 5 लाख था, इसलिए स्कैमर सिर्फ 5 लाख ही फ्रॉड कर पाया। अगर उनका कार्ड का लिमिट 10 लाख या 20 लाख भी होता तब भी वो स्कैमर्स बहुत ही आसानी से उनके साथ फ्रॉड कर सकता था। एक्चुअली शांतनु ने भी अपने इंस्टाग्राम पर ये स्टोरी शेयर किया था कि कैसे किसी ने उनका बिना जानकारी के उनके बैंक अकाउंट से सबसे पहले मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज किया और वही मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और उनका कार्ड का कुछ डिटेल से किसी ने उनका नाम का एक Virtual कार्ड बनाया और उनके साथ 5 लाख का फ्रॉड कर लिया। एंड सबसे ज्यादा शॉकिंग बात तो ये है कि उनके बैंक अकाउंट में इतने चेंजेस होने के बावजूद ओटीपी तो बहुत दूर की बात है, उन्हें बैंक से भी एक भी इंफॉर्मेशन नहीं दिया गया। एंड अगर कोई आपका बिना जानकारी के आपके बैंक अकाउंट से ईमेल आईडी और फोन नंबर को चेंज कर सकता है तो यही बात सबसे डरावनी है, क्योंकि अगर इनके साथ इतना बड़ा फ्रॉड हो सकता है तो ये फ्रॉड किसी के साथ भी हो सकता है। एंड अगर कोई आपका Credit Card का Virtual कार्ड बना सकता है तो वो आपका Debit Card का भी Virtual कार्ड बनाकर जो आपने जिंदगी भर मेहनत करके सेविंग करके रखा था वो सेविंग अकाउंट भी चुटकियों में खाली कर सकता है। अभी आप लोग ये सोचे होंगे कि Virtual कार्ड क्या होता है एंड कैसे कोई Virtual कार्ड से किसी के साथ इतना बड़ा फ्रॉड कर सकता है, क्योंकि Virtual कार्ड का लिमिट तो सिर्फ 1 लाख ही होता है। एक्चुअली Virtual कार्ड आप credit card and debit card के तरह अपने वॉलेट पे नहीं रख सकते, क्योंकि Virtual कार्ड आप अपने स्मार्टफोन या फिर स्मार्ट वॉच पर ही रख सकते हो, इसलिए इसे डिजिटल कार्ड भी कहा जाता है। लेकिन Virtual कार्ड भी बिल्कुल उसी तरीके से काम करता है जैसे आपका credit card and debit card काम करता है। लेकिन अगर आपके पास credit card and debit card नहीं है तो आप Virtual कार्ड भी नहीं बना सकते और आप Virtual कार्ड पे जितना चाहे अपने मर्जी से अपने बैंक अकाउंट से पैसा ऐड कर सकते हो। एंड मान लो अगर आपने एक Virtual कार्ड अप्लाई किया एंड उसमें आपने अपने बैंक अकाउंट से वन थाउजेंड रुपीज ऐड किया एंड ऐड करने के बाद तुरंत आपने उस वन थाउजेंड का इस्तेमाल कर लिया तो वो Virtual कार्ड वहीं पर एक्सपायर हो जाता है। लेकिन मान लो अगर आपने वन थाउजेंड रुपीज ऐड किया है लेकिन उस कार्ड से आपने सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज का इस्तेमाल किया है एंड अभी भी आपका फाइव हंड्रेड रुपीज बैलेंस उस कार्ड में है, तो क्या होता है कि वो Virtual कार्ड उसी समय एक्सपायर होगा जो आपने अप्लाई करते समय मैक्सिमम डेट दिया था। एंड मान लो अगर आपका मैक्सिमम डेट आ जाता है एंड आपका Virtual कार्ड एक्सपायर हो जाता है तो जो भी आपका बैलेंस था उस कार्ड पर वो ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट में ऐड हो जाएगा। एंड जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि एक Virtual कार्ड का लिमिट तो सिर्फ वन लाख रुपीस होता है, तो आखिर शांतनु के साथ कैसे पांच लाख का फ्रॉड हो गया? एक्चुअली गाइस आप चाहे तो एक बार में पांच Virtual कार्ड बना सकती हो और शांतनु के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। उस स्कैमर्स ने उनके नाम का पांच Virtual कार्ड बनाया जिसका लिमिट वन लाख था, तो स्कैमर्स ने वो पांच Virtual कार्ड से उनके अकाउंट से पांच लाख का फ्रॉड कर लिया। और जो स्कैम शांतनु के साथ हुआ उसमें सबसे ज्यादा शॉकिंग बात तो ये था कि आखिर कैसे उस स्कैमर्स ने बिना शांतनु के जानकारी के उनके बैंक अकाउंट से मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज किया और अभी भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। एंड एग्जैक्टली तो मैं भी आप लोगों को नहीं बता सकता कि एग्जैक्टली शांतनु के साथ कैसे फ्रॉड हुआ था, लेकिन अभी तो मैं आप लोगों को बस यही बोल सकता हूं कि स्कैमर्स ने सबसे पहले उनके बैंक अकाउंट से मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को चेंज किया, उसके बाद उनके कुछ कार्ड डिटेल्स की मदद से प्लस ओटीपी जो उनके नंबर पर आता था वही ओटीपी लेकर शांतनु का एक मोबाइल बैंकिंग बनाया एंड मोबाइल बैंकिंग से पांच Virtual कार्ड को अप्लाई किया एंड उसी Virtual कार्ड का इस्तेमाल करके शांतनु के साथ उस स्कैमर्स ने पांच लाख का फ्रॉड कर लिया। सो, अभी भी पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं कि एग्जैक्टली शांतनु के साथ कैसे फ्रॉड हुआ था एंड हमें कुछ पता चलता है तो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा। लेकिन अभी तो मैं आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि प्लीज अपना कार्ड का डिटेल्स, ओटीपी, ATM pin, email ID और आपका बैंक पर जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है, ये इंफॉर्मेशन किसी के साथ भी शेयर ना करें। सो आई होप जो चीजें मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सो, आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video. मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो पे, तब तक के लिए प्लीज इस तरीके का स्कैम से बच के रहना। बी सेफ एंड जय हिंद।